जी हाँ अस्सलाम वालेकुम and welcome back to Apna Ghar dot P K. This is Asad Ali and I hope all of you are fine and perfect by the grace of Allah Almighty. और आज का जो घर हमारे पास मौजूद है that is five marla double storey house. और अगर इस घर की मेन हाईलाइट की बात करें तो ये घर आप हासिल कर सकते हैं अपना PAKISTAN housing loan के थ्रू, जो कि गवर्नमेंट की स्कीम है और इसमें इंटरेस्ट रेट भी ना होने के बराबर है। अब काफ़ी लोग इसे अक्सर कंफ्यूज करते हैं, वो लोग ये समझते हैं कि मैं वीडियोस में प्राइवेट बैंक से लोन लेने की बात कर रहा हूँ जिसमें सूद की शरह साढ़े बारह फ़ीसद होती है और सूद आप लोगों को पता है कि एक लानत है, हराम है। तो ऑब्वियसली अपना PAKISTAN housing scheme के थ्रू जो लोन आता है that is almost almost interest free, सूद के बगैर तकरीबन तकरीबन होता है। मैं आगे वीडियो में चल के इस चीज़ के हवाले से डिटेल से बात करूंगा, क्योंकि अक्सर वीडियो में कमेंट आता है कि असद भाई नहीं, ये जायज़ नहीं है, उसके हवाले से वजाहत करूंगा। तो अगर इस घर की हम बात करें तो घर ओवरऑल मुझे काफ़ी पसंद आया। फ्रंट एलिवेशन पे इस घर की जो है वो ब्राउन टाइल्स दी गई हैं जो कि काफ़ी अच्छी लग रही हैं। घर अंदर से भी काफ़ी खूबसूरत बना हुआ है। इस घर में कलर स्कीमिंग बहुत डिसेंट और बहुत सोफिस्टिकेटेड की गई है। We are standing at airport housing society. So like always we will do an honest, fair and impartial review of this house, जिसमें हम घर के एक्सटीरियर से लेकर घर के इंटीरियर तक, घर में इस्तेमाल शुदा एक्सेसरीज के हवाले से, घर की क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन, घर की फ्लोरिंग, इस घर में वुडन वर्क के हवाले से हम तमाम चीज़ों के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे। So basically this house falls in the mid range budget. और uh, इसके साथ अभी घर के अंदर हम एंटर हुए हैं, यहाँ पे हमारे पास गैलरी है। अगर एक पॉकेट वॉशरूम यहाँ पे छोटा सा दे दीजिए था जो कि आपके ड्राइंग रूम को कॉम्प्लीमेंट करता तो मेरा ख्याल से बुरा नहीं था। एंड uh, अभी uh, हम आए हैं कार पोर्च में, क्योंकि ये 25 इंटू फिफ्टी इस घर की डायमेंशंस हैं। पाँच मरला घर है तो you can park only one car in this house. इस घर के अंदर ओवरऑल कलर स्कीमिंग मुझे पसंद आई है, सीलिंग का वर्क मुझे पसंद आया। यहाँ पे कोई शोखे और ओवर किस्म के कलर्स इस घर में इस्तेमाल नहीं किए गए। डोर्स की quality was very pretty much up to the mark. और uh, अच्छा, लास्ट टाइम भी जब मैंने एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से वीडियो बनाई थी कि यहाँ पे आप बैंक लोन के थ्रू घर हासिल कर सकते हैं, तो काफ़ी कमेंट्स मैंने वहाँ पे देखे कि जी लोगों ने नीचे किए हुए थे कि असद भाई यहाँ पे लोन नहीं मिल रहा, हमने अप्लाई किया लेकिन हमारा रिजेक्ट हो गया। तो उसके हवाले से भी आज हम बात करेंगे थोड़ी सी कि आप लोग जिस बैंक के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं, अब अगर वो बैंक बैंक अल इस्लामी है तो आपका लोन जो है वो अप्रूव नहीं होगा, क्योंकि बैंक अल इस्लामी काफ़ी ऐसी सोसाइटीज़ हैं जिनमें लोन नहीं दे रहा। मोस्टली जिन लोगों ने यहाँ पे, क्योंकि हमारे साथ भी केसेस हुए हैं, हमारे काफ़ी।
क्लाइंट्स ने जो है यहाँ पे घर परचेज़ किए हैं थ्रू द बैंक लोन। तो यूबीएल के थ्रू अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका यहाँ पे केस अप्रूव हो जाएगा और आप यहाँ पे बैंक लोन के थ्रू घर हासिल करेंगे। अब उसकी रीज़न ये है कि अगेन मैं काफ़ी बार वीडियो में ये चीज़ बता चुका हूँ कि बैंक तो लोन दे देता है, आपको एक करोड़ का लोन दे देगा, कुछ लोगों को नब्बे लाख का दे देगा, कुछ लोगों को अस्सी लाख का दे देगा दे देगा। लेकिन प्रॉब्लम ये आता है कि जितनी सोसाइटीज़ हैं सीडीए से या आरडीए से अप्रूव्ड, सब सोसाइटीज़ में जो प्राइस चल रही है ऑलमोस्ट पाँच मरला के प्लॉट की वो एक करोड़ प्लस है। आप इस्लामाबाद की ई सेक्टर देख लें, एफ सेक्टर देख लें, जी सेक्टर देख लें, एच सेक्टर देख लें, फिर बी सेवनटीन चले जाएं, फिर उसके बाद आप जो हैं वो एफ सेवनटीन, एफ एटीन देख लें। जितनी सोसाइटीज़ हैं सब में पाँच मरला प्लॉट की प्राइस ऑलमोस्ट नब्बे लाख, अस्सी लाख, एक करोड़ के करीब है। तो अब जब गरीब आदमी ने लोन लिया ही इसीलिए कि उसके पास पहले ही पैसे नहीं होते, लेकिन लोन आने के बाद भी उस बंदे का मसला हल नहीं होता, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से शर्त है कि भाई सीडीए या आरडीए से अप्रूव्ड एरिया में ही लोन प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन जब वो सीडीए या आरडीए अप्रूव्ड एरिया में जाता है तो उसको मिलता ही नहीं है उसको उतनी रेंज में, लाइक जितना गवर्नमेंट लोन देती है उतने में तो सिर्फ प्लॉट आता है। तो एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी वाहिद सोसाइटी है कि आपको एक करोड़ के इर्द गिर्द यहाँ पे घर भी मिल रहा है और वन पॉइंट फाइव स्टोरी घर या डबल स्टोरी घर भी यहाँ पे मिल जाता है। तो इस घर की भी जो प्राइस है वो आगे चल के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, अराउंड इतने में ही फॉल करती है। तो अभी हम आ चुके हैं जी बेडरूम के अंदर। टोटल इस घर में जो है वो फोर बेडरूम्स हैं और वॉशरूम्स के अंदर नॉर्मल सी एक्सेसरीज हैं। ऑब्वियसली इतनी प्राइस रेंज के घर के अंदर you can not expect more than this. बाकी टाइल फ्लोरिंग है आपके किचन के अंदर, ड्राइंग रूम के अंदर और टीवी लाउंज के अंदर। जब आप बेडरूम्स में आते हैं तो यहाँ पे इन्होंने जो है वो मार्बल का इस्तेमाल किया हुआ है। Overall ceiling work is very nice, colour scheming is very good, theming is very good. घर में जब आप एंटर होते हैं तो आपको अच्छी फीलिंग आती है, वेलकमिंग फीलिंग आती है। आपको ऐसा नहीं फील होता कि यार किधर मैं आ गया हूँ, किधर मैं ये फंस गया हूँ गोले गंडे के अंदर आके, जहाँ पे मुख्तलिफ कलर जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। बाकी ये भी यहाँ से हम सेकंड वॉशरूम के अंदर आए हैं इस घर के, और अभी आ, हम यहाँ से चलेंगे बाहर और फिर हम इस घर के एम्यूनिटीज़ के हवाले से भी बात करेंगे। तो यहाँ पे आपको जो गैस है उसकी एप्लीकेशन दी हुई है, इलेक्ट्रिसिटी इज़ अवेलेबल, लेकिन पानी के हवाले से आपको बोरिंग यहाँ पे ख़ुद करवानी पड़ेगी। और अब अगर इस घर की हम प्राइस की बात करें तो one crore twenty five lakhs is the demand of this house, और ऑब्वियसली इसमें निगोशिएशन पॉसिबल है। एंड सेकेंडली सेकेंडली अगर आपका एक करोड़ के करीब का लोन अप्रूव हुआ हुआ है, आप उसमें कुछ पैसे ऐड करेंगे तो आप पाँच मरला डबल स्टोरी घर हासिल कर सकते हैं। लेकिन यही बाकी जितनी सोसाइटीज़ हैं आपको इस तरह का घर जो है वन फिफ्टी, वन एटी, कुछ सोसाइटीज़ में दो करोड़ के करीब भी मिल रहा है। तो this is a good option for those people जो कि जिनका लोन अप्रूव हुआ हुआ लेकिन उनको जगह नहीं मिल रही यार कहाँ पे हम घर लें।
अब बाकी रह गया सवाल ये कि लास्ट टाइम एक मैंने घर के हवाले से वीडियो डाली थी अपना PAKISTAN housing scheme, तो काफ़ी लोगों ने कंफ्यूज किया, उन्होंने समझा कि मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोग प्राइवेट बैंक से जाके लोन लें। तो ये चीज़ मैं कभी भी किसी को इंसिस्ट नहीं करता कि आप प्राइवेट बैंक से लोन लें, फिर अपने सर पे आप सूद चढ़ा दें, अल्लाह ताला से भी दुश्मनी करें, एक आपका ईमान भी ख़राब हो, फिर आप सूद दे दे के थक जाएँ, कमर टूट जाती है इंसान की। तो अपना PAKISTAN housing scheme के हवाले से मैं बता दूँ, मेरे ख्याल से सब लोगों को पता, लेकिन फिर भी मैंने कमेंट्स देखे थे तो मैंने सोचा कि वजाहत कर दूँ कि ये गवर्नमेंट की स्कीम है जिसमें आपने पहले पाँच साल सिर्फ 2.5 परसेंट इंटरेस्ट देना है, जबकि आप प्राइवेट बैंक से लेते हैं तो वहाँ पे आपको साढ़े बारह फ़ीसद इंटरेस्ट देना होता है, जो कि एक गरीब के साथ ज़्यादती है, जुल्म है और अल्लाह ताला के साथ भी जो है एक दुश्मनी है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब आप ढाई फ़ीसद इंटरेस्ट देते हैं तो इसको मैं इंटरेस्ट नहीं मानता, क्योंकि अगर आज डॉलर का रेट 178 है तो आज से पाँच साल के बाद हो सकता है और यकीनी तौर पर ढाई सौ होगा, क्योंकि PAKISTAN में आपको पता है इन्फ्लेशन रोज़ बरोज़ बढ़ रही है, डॉलर की प्राइस रोज़ ऊपर जा रही है। जब डॉलर की प्राइस ऊपर जाएगी तो ऑब्वियसली आपका करेंसी डी वैल्यू होगा, और जब करेंसी डी वैल्यू होगा, लेट सपोज कि आपने आज की तारीख में गवर्नमेंट से एक करोड़ का लोन लिया और आप पाँच साल के बाद वापस करेंगे तो जितनी करेंसी डी वैल्यू होगी आपको उतने ज़्यादा पैसे वापस करने पड़ेंगे। जिस हिसाब से आपका पैसा डी वैल्यू हो रहा है उस हिसाब से अगर आपने आज एक करोड़ लिया तो आपको पाँच साल के बाद हो सकता है पौने दो करोड़ वापस करने पड़े। लेकिन अगर 2.5 परसेंट का आप इंटरेस्ट गवर्नमेंट आपको लगा के दे रही है पाँच साल में, तो उसका मतलब ये होगा अगर आपने आज एक करोड़ लिया तो गवर्नमेंट को आपने पाँच साल के बाद एक करोड़ ढाई लाख देने हैं, सिर्फ आपके ढाई लाख ऊपर आए हैं, जो कि एक गरीब आदमी के लिए इतना बड़ा रिलीफ है कि क्योंकि हाउस लोन वाले तो आपको पता है कि उनका इंटरेस्ट रेट इतना ज़्यादा होता है कि अगर आपने एक करोड़ लिया है आज की तारीख में तो पाँच साल के बाद इतना वो इंटरेस्ट लगा देते हैं कि आपको जाके डेढ़ दो करोड़ देने पड़ते हैं। अब मेरी प्रोफेशनल फील्ड जो है वो फाइनेंस से रिलेटेड है, that is the only reason मैंने आप लोगों को इतने डेप्थ में जाके तमाम चीज़ें समझाई हैं। आई होप कि आप लोगों को अब भी समझ आ चुकी हों। और बाकी कुछ अब घर के वाले से भी बात कर लेते हैं। मैंने आपको घर के एक्सटीरियर दिखाया, घर का इंटीरियर दिखाया, इसके साथ घर में आ, हमने फ्लोरिंग की बात की, एम्यूनिटीज़ की बात की, आ, घर की प्राइस की बात की, फिर मैंने आपको लोन के हवाले से सारी चीज़ें समझाई। और overall this house is a very nice option in this price range, provided कि यहाँ पे अगर आप लोग बोरिंग करवा लें और आप, आपका यहाँ पे पानी आ जाए तो this house is going to be a very very good option. और ओवरऑल काफ़ी अच्छा लग रहा है घर इंटीरियर वाइज, साफ सुथरा, नीट एंड क्लीन, स्पेशियस, क्योंकि वाइट कलर जहाँ पे भी आपका इस्तेमाल होता है वो चीज़ वैसे ही निखर के सामने आती है। तो अभी यहाँ से हम चलते हैं अपस्टेयर्स एंड ऊपर चल के देखते हैं। यहाँ पे आपको हनी बी डिज़ाइन के अंदर, पैटर्न के अंदर, या इसको आप पेंटागन पैटर्न भी कह सकते हैं, उसमें सीलिंग वर्क किया गया है। तो आई डोंट थिंक यहाँ पे आपको ऊपर जाके कोई सर्वेंट क्वार्टर देखने को में देखने में नज़र आएगा। और एक अदद यहाँ पे छोटी सी मुमटी दी गई है और जिसके साथ आपकी ये स्टील रेलिंग लगाई हुई है। और we will open this door and बाहर जाते हैं तो यहाँ पे आपको चिप्स का जो है वो छत नज़र आता है। तो आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो कि वीडियो को लाजमी सब्सक्राइब करें एंड चैनल को लाइक करें।
इतने इतने डेप्थ से आप लोगों को चीज़ें बताते हैं हम। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।